प्यार भरा नमस्कार स्वागत के इस दौर में जहां हमने बहुत सारी चीजों को आसानी से अपने पास उपलब्ध कराया वहीं दूसरी ओर हम साइबर क्राइम के चपेट में भी आए यह साइबर क्राइम क्या है इससे बचने के क्या-क्या उपाए हैं और हम इससे किस प्रकार सुरक्षित रह सकत हैं इन ही सब प्रशनों के जवाब आपके और हमारे प्रशनों के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियों में मौझूद है होडी कंप्यूटर डिपाट्मेंट श्री संजे कोमार जी स्वागति संजे जी आपका आप रविशंकर युनिवर्सिटी में विभागा अध् इंटरणेट और इंटररनेट म Спасибо ए और इंटरमेट मने किसी औरगनाइजेशन के अंदर का नेटवर्क इन माध्यमहों से जो भी प्रकार का अपराद होता है उनको साइभर अपराद की श्री हणिमें रखा जाता है साइवर अपराद के खासेती यह कि इसमें जो है डारिक इसके साइबर क्राइम के तो क्या ये अभी जो बीता कुछ समय है जिसके मैं कहूं तो दो साल जिसमें हमने बहुत तरकी कि ये इसी समय से चालू हुआ या इसका कोई इतिहास भी है इसका इतिहास बहुत पुराना है अच्छा देखा जाए तो सन 1820 जबकि एक मिलता है लेकि साफ ऑफिस फ्रांस में वहाँ पे कुछ मेसेजेस को हैकर्स ने है किया था ऐसी रिपोर्टिंग हुई थी और यहां तक भारत वर्ष का सवाल है तो सन 1992 में कंप्यूटर वाइरस के लिए एक शिकायत दर्ज की गई थी हम जागरुकता पर बात कर रहे हैं अभी सुरक्षा जागरुकता पर तो किस प्रकार की यह सुरक्षा हो सकती है लेकिन अगर देखा जाए के टेगराइज किया जाए तो एक तो राश्ट्री इस्तर है दुसरा आप और और यह संस्था इस्तर पर करें और तीसरा हम लोग मान सकते हैं कि व्यक्तिगात इस्तर इंडिज्वल ब से इतने नुकसान पहुचाए जा सकते हैं जो कि साधारण बंब से नहीं जी जी फॉर इक्जामपल पावर ग्रिड होता है उसको क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर कहा जाता है पावर ग्रिड से पूरा देश जुड़ा हुआ है चाहे इंडस्ट्री हो चाहे रेलवे हो च प्रांस्पोर्ट हो या होस्पिटल हो हर जग तो पावर सप्लाई क्या हो शकता है और अगर कोई साइबर अटेक करके पावर ग्रिड कोई ध्वस्त कर दे तो ब्लेक आउट हो जाएगा ऐसा हुआ भी है तो यह कलाता है राश्टी स्थर पर क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक् चार हजार करोड रुपया का केवल भारत सरकार ने इसी साइबर सुरक्षा के लिए खर्च किया और साइबर सुरक्षा के लिए भारत सरकार ने सर्टीन नाम की एक संस्था कभी की स्थापना की है जिसका काम है कि केवल साइबर अटेक के बारे में सचित करना आपने ये जो जानकारी दी अभी हमारे दर्शकों को, मैं जानना चाहूंगे कि इसके लिए कुछ नियमावली तयार की गई होगी, कि साइबर सुरक्षा से किस प्रकार बचना चाहिए, तो इसके लिए क्या नियमावली बनाई गई है? क्या है कि IT Act 2000 बना था, प्रमध महाजन जी थे उस समय, IT Minister, जिसमें कि हुआ कि इमेल जो है वो आपका legal document है, सन 2008 में इसे revise किया, कि कुछ amendment किये गए, इसमें ये बताना अवशक होगा सन 2008 और इस बीच में social media, facebook, whatsapp अगरा बहुत जादा आ गए हैं, तो फिर से amendment की तो आवशकत है, तो भारत में तो इसी प्रकार कन्यम है, IT Act, अपने दर्शकों को एक बार फिर बता दे कि आप हमारा ये कारिक्रम अपने हमारे YouTube चानल पर भी देख सकते हैं, यदि आपके मन में कोई प्रशन आ रहा हो, जिसकी जानकारी आप हमारे export से चाहते हैं, तो आप हमारे YouTube लिं हम किस प्रकार सुरक्षित रख सकते हैं? वो एक सेकेंड में हजारों cycle चल जाते हैं, तो ये सब easily breakable होते हैं, जो कि इसी पर केवाल work कर रहा हो कि कैसे password को break कर रहा है, तो password strong रखना चाहिए, complicated रखना चाहिए, थोड़ा से अपने को अनीज होगा उसमें दिक्कत होगी, और password जैसे कि हम लोग का mobile वगर कभी गुम ज जाता है, तो mobile से ज़्यादा जरूरी होगे contact, तो इसके लिए अच्छा होगा कि एक जो है उसमें Gmail में आप synchronize करने, contacts को, mobile में setting में जाके उसमें option होता है, synchronize करना कर, तो आपका चाहिए Radiff Mail Account है, Gmail Account है, उसमें आप उसको synchronize करके रखें, जिससे कि क्या है कि अगर mobile में कुछ हो भी गया, damage, तो आपका password सुरक्षित रहेगा, और time to time माने कम से कम साल में एक बार आप उसका print भी ले ले, तो आपके पास पूर रूप से सुरक्षित रहेगा contact, जी, संजय जी, आप हमारे दर्शकों को ये भी बताएं, क्योंकि आज का जो दौर है, उसमें बहुत सारी चीजे अब digital हो गई है, तो ऐसे समय में संस्थान जो काम कर रहे हैं, अपने digital वे में अपना सब कुछ सुरक्षित रखे हुए हैं, तो उनको किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए अपने data को सुरक्षित रखने के लिए, चाहे वो निजी संस्थान हो, चाहे सरकारी स संस्थान हो, अगर संस्था इस तर पर देखा जाए, तो network security important है, क्योंकि जैसे एक बड़ा college है, university है, hospital है, तो उसमें एक router होता है, जिसके थूरू की पूरा का पूरा internet traffic आता है या उस से जाता है बाहर की तरो में, तो वहाँ पर एक firewall लगाना चाहिए, अच्छे किस्म का firewall लगाना चाहिए, firewall का काम एक gatekeeper की तरह होता है, चौकिदार की तरह, जो कि internet traffic को monitor करता है, कौन सा traffic है, कौन भेज रहा है, कहां भेज रहा है, यह सब पूरा उसमें एक control करने के उसकी छमता होती है, और side by side कई स नहीं करनी है, तो यह firewall आवशेक रूप से लगाना जरूरी हो गया है, अन्यथा website hacking के बहुत समस्या है, आजकल आने लग गई है, और उसके अलावा license software का use करना चाहिए, अच्छा, पारेटेट का नहीं करना चाहिए, और उसके लिए अच्छा होगा कि एक सलाह देना के साथ computer करी दें, काने का मतलब उसका हो सकता है, cost कुछ बढ़ जाए, तीन-चार हजार, लेकिन उसमें operating system कम से कम हो सके, तो office भी वो pre-loaded रहे, कुछ ज्यादा पैसा खर्च करके, तो आपका license सुरक्षित हो जाएगा, तो आज भी एक बहुत बड़ा हिस्सा है, जो की ATM card क कि यूज के दौरान कि क्या-क्या सुरक्षा बरतनी चाहिए, क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, साथानी बरतनी चाहिए, ATM card जो है, आज कल बहुत vulnerable हो गया है, मने कि source of attack बहुत बड़ा एक ATM card है, ATM card के माध्यम से बहुत सारी धोखा जड़ी हो रही है, ATM card के मामले में हम ल जो कि ATM card पर जो निर्देश दिये हैं, शुरू से आखिर तक पढ़ते हैं, या उसके साथ जो manual छोटी सी booklet मिलती है, बहुत कम लोग हैं, जो कि पूरा शुरू से आखिर तक समझ समझ के पढ़ते हैं, पहले तो घर में उसको अच्छे से पढ़ें, अध्यान करें उसका, उ उसमें आप limit set कर सकते हैं, for example, जैसे कि एक हजार, दो हजार रुपया का आप limit set कर दीजिए, कि एक दिन में उत्ता ही रुपया निकलेगा, उसके लिए जैसे कि state bank के online जो internet banking है, उसमें आप जाएं, अपना login में, जाएं, login करें, और login करने के बाद से आप उसमें e-services में ज अगर आप देखते होंगे internet banking में कि एक virtual keyboard आता है, उसको कहा जाता है virtual keyboard, virtual keyboard की खासियत है कि उसमें key logging नहीं होती, key logging का मतलब यह होता है कि आप जो भी कुछ प्रेस कर रहा है, pin या password, वो पूरा कहीं न कहीं record हो रहा है, आप के अन जाने में, तो इस तरह का key logging का जो है virtual keyboard में वो संभव नहीं है, तो आप यह ध्यान रखें कि ATM card है, तो आप उसमें password बदलते भी रहें, और strong password रखें, और pin को, और एक चीज और, अगर आप ATM card का use कर रहे हैं, तो आप अपने दुसरे हाद से cover कर लें, उंगलियों को, pin प्रेस करने के समय, तो भी काफी सुरक्षा हो अच्छा, बात हम जब ATM card की कर रहे हैं, तो अभी जो नया ATM card बन रहा है, जो चिप वाला बना है, उसमें Wi-Fi का भी एक option होता है, कि डारेक्ट Wi-Fi से पैसे deduct किये जा सकते हैं, ये कितना सुरक्षित है, जो चिप वाला बन रहा है, उसमें ये खासियत है, क्लोनिंग नहीं हो क्लोनिंग का मतलब यह होता है, कि जाने अन जाने हम लोग क्या करते हैं, कि कई बार मुगल में या फिर पेट्रोल पंप में, हम लोग अपना card दे देते हैं किसी को, transaction के लिए, ये अच्छी practice नहीं है, तो इसी को avoid करने के लिए उसमें micro processor एक chip लगाए गया है, अच्छा, जी हम इस विशे पर आगे भी चर्चा करेंगे, वक्त है एक छोटी सी ब्रेक का, दर्श को मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद. भाव कहा खा रहें, भाव तो दिये हैं, तहिश दिये हैं मतलब भाव दिये हैं, खरीद लिया है आपके बेटे को, इज़द से पूछेगा, तो मिलेगा यूज करने, स्कोटर भी और बेटा भी, बढ़ेगी बेटी, तभी तो बढ़ेगी बेटी, चोदो, चोदो, दर्शे को स्वागत है आपका ब्रेक के बार, आज हम विशेश कारेकरम में चर्चा कर रहे हैं, राष्ट्रिय साइबर सुरक्षा जागरुकता पर, हमारे साथ एक्सपोर्ट की रूप में मौजूद हैं, डॉक्टर संजे खुमार जी, संजे जी हम चर्चा कर रहे थे करना चाहूंगे आपसे वो ये रहे कि ये जो समय है इंटरनेट का, उसमें आज स्कूल कॉलेज भी जो है वो मोबाइल और लेप्टॉप पर सिमटाया है, जिसमें हमें मजबूरी हो गई है कि अपने बच्चों को हम लेप्टॉप और मोबाइल दें, तो ऐसे समय में हम कि इस प्रकार की साब्धानी बर्द सकते हैं, बच्चों के लिए हम लोग को विशेश साब्धानी रखने की जरूरत है, लेप्टॉप मोबाइल में क्योंकि ओनलाइन एजुकेशन हो रहा है, तो जो फॉर इजामपल उसमें यूटूप और किड आता है, बच्चों के लिए उसमें parental control की जा सकते हैं, parental control का मतलब यह है कि parents का login ID अलग रहेगा और बच्चों का और एक से जादा बच्चे है, उन सभी का अलग-अलग login ID, password रहेगा, बच्चा अपने login ID से enter होगा, और parents उसमें limit कर सकते हैं कि वो कब से कब तक करेगा, और भी कई सारे controls उसमें होते हैं, तो इसके लावब यूटूप और किट्स के लावब भी कई सारे और apps आते हैं, जैसे कि एक safe family नाम का app है, और भी हैं, तो उनको install करके कुछ हद तक हम लोग उनको सुरक्षा पदान कर सकते हैं, अच्छा, यह cyber आकरमन जो है, इससे आम नागरिक वो किस प्रकायर बच सकता है, आम नागरिक को तो बचने के लिए सबसे पहली बात है कि जो है, जो OTP आता है, OTP ही एक माध्यम है जिससे कि किसी person के identity को bank या कोई और agency वो ascertain करती है, सुनिशित करती है, और होता ही है कि हम लोग अपनी ही गलती से OTP बता देतने किसी को, इसका यह मतलब हुआ कि हम लो को दे दी, उसको authorize कर दिया, उसके बाद करते हैं कि ऐसा हो गया, वैसा हो गया, fraud हो गया, अगर आप OTP बताने के बाद से, अगर आप पुलिस में भी जाएंगे, bank में भी जाएंगे, तो आप लोग को यह जवाब मिलना सुनिशित है, कि आपने OTP बताया, अब आपी की ज आता है, कि आपका account 24 घंटे में बंध हो जाएगा, नि तो फिर आप इस malicious, इस यह link को आप प्रेस करिए, और इसमें कुछ data दीजिए, जैसी उस link में प्रेस करते हैं और हम लोग data देते हैं, वैसी transaction हमारे bank account से पैसा निकल जाता है, तो अपने को थोड़ा सा सहियंबर अतन है, क्योंकि एक तरह का hacker जब बात करते हैं, तो hypnotized type का हो जाता है, समोहन type का हो जाता है, बहुत जादा जानकार लोग भी उसके शिकार में चंगूल में आ जाते हैं, हम लोग को बहुत जादा सा अधानी वरतनिक की जरूत है, कि इस तरह के जो इसको fishing कहा जाता है, fishing मतलब म management मिलने वाली है, आपका कुछ यह होने वाला है, बने कि ATM card block होने वाला है, तो आम लोग कभी respond न करें उसको. संजय जी एक वर्ग है बुज़ूर्गों का, जो कि retirement के बाद उनके पास एक अच्छी खासी रकम आती है, और वो उनके bank account में रहती है, जिनको जानकारी नहीं होती कि online transfer या transaction किस प्रकार किया जाता है, ऐसे में वो fraud cases से किस प्रकार बचें? जो लोग, जो सज्जन retirement के दलिच पर हैं, या just retire हुएं, उनके account में all of a sudden अचानक बढ़ी राशी आती है, और hackers की नजर में वो लोग रहते हैं, तो उन लोग को तो विशेशी जागरुकता की आफशकता है, तो वो लोग जो है, जो मैंने बताय उपाये, जैसे कि अपना OTP आधार नंबर, personal detail कभी ना share करें, किसी इस प्रकार के link को कभी भी ना press करके अपनी को information दें, मैं बोल रहा हूँ, लेकिन उसके बावजूद ऐसा होता है, मैं जानता हूँ, अच्छे अच्छे जानकार लोग भी उस चंगुल में आ जाते हैं, उसके अलावा अच्छा होग कि कई बार wifi, public place से, airport पर railway, तो हम लोग को avoid करना चाहिए, financial transaction करने के समय, financial transaction मतलब payment और अगरा करने के समय में, hotel में गए, वहाँ पर wifi है, हम लोग खुश हो जाते हैं, कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि हम लोग को free wifi मिल रहा है कहीं से, और हम लोग खुश हो जाते हैं, देख wifi avoid करना चाहिए, और इस तरह के अगर आप कभी cyber cafe में काम करना पड़े, तो cyber cafe में भी key logging hardware एक लगाई जा सकती है, आप क्या press करने है, record हो सकता है कहीं न कहीं, तो cyber cafe में भी आप avoid करें, financial transaction करना, उसके लाएव एक incognito mode का लाता है, setting में जाकि incognito mode में क्या होता है, कि history off हो ज हो सकता है, आप cyber cafe में work करके चले गया और बाद में जाके कोई बैट गया और देखने लगा आपने क्या क्या work किया, history off होने से सब off हो जाएगा, अच्छा, mobile जो एक हमारे पास अब भी सब के पास होता ही है, और उससे कई प्रकार के transaction भी किये जाते हैं, यदि किसी कारण व हो रहा है, सबसे पहले तो एक 14422 नमबर है, उसमें आप inform कर दे, phone करके, क्या होता है, C. नाम की एक central government की संस्ता है, जो कि एक database maintain करती है, database में क्या रहता है, आपका mobile number हम लोग जानते हैं, 10 digit का mobile number होता है, लेकिन कम लोग जानते होंगे कि mobile number के अलावा एक IMEI number भी होता है, IMEI number 15 digit का है, SIM number 20 digit का है, यह complete एक database रखा जाता है, और सबसे पहले तो क्या किया जाएगा, वहाँ पर C. क्या करेगी कि उसका, ब्लॉक कर देगी, उसके कारण किसी अनाथराइज हात में भी है, तो वो अगर दूसरा भी SIM लगाएगा, तो उससे वो कुछ work नहीं कर पाएग जैसे बैंक में जो दोखा लड़ी होती है, उससे किस प्रकार बचा जा सकता है, अगर बैंक में कभी banking fraud हो ही गया, तो आप एक उसमें number 155260, आप उस पे आप तो inform पहले तो कर दीजिए, ठीक है, 155260 पी inform करने से क्या होगा, कि क्या होता है कि hacker जब आपके account से पैसा निकाल आते हैं, तो वह कई सारे account में transfer करते चले जाते हैं, धीरे धीरे करके, छोटे छोटे टुकडों में, यहां पर क्या होगा कि आपका आपकी राशी जिस भी अवस्था में, जिस भी जगापर है वो free हो जाएगी, और further वो transaction में नहीं आ पाएगी, सबसे बढ़ी तो यह बात है, उसके अलावा आप bank में, पुलिस में भी इंफॉर्म करिए, और जैसा मैंने लेकिन बताया, अगर आपने OTP share किया, आपकी की गलती है, तो आपको यह जवाब मिल सकता है, आप तयार रहिए, कि आपकी उसके जम्यदार हैं, वो सकता ऐसा आपको कहा जाए, बैंक में, बहुत सारे अभी तो एप्स हो गया है, मनी ट्रांजेक्शन के लिए, UPI ID हो चुकी है, तो इसको इंस्टॉल करते समय क्या-क्या साफधानी बरतनी चाहिए, हम लोग को देखना चाहिए, कि Google Play Store के थूरू ही एप्लिकेशन को इंस्टॉल करें, अगर बिना Google Play Store के एप्लिक करता है, कि हर एप्लिकेशन को पहले तो चेक करता है, वरिफाई करता है, सुरिश्चित करता है कि वह एप्लिकेशन सुरक्षित है, जूस्फुल है, हो सकता है आपको इंस्टॉल करें बिना Google Play Store के वह आपके यूज़ ही करना हो जादा, बाद में आपको परिशानिया आए उसमें, तो Google Play Store सब तरह से पले टेस्ट कर लेता है, तभी उसको वह इंस्टॉल करने देता है, तो ये सारी चीज़े दिहान में रखें, उसके बाद ही आप एप्लिकेशन को डाउन्लोड करें, संजे जी आप हमारे दर्शुकों को कुछ संदेश देना चाहेंगे, साइब होता ही है, संदेश के रूप में मैं यही काना चाहूंगा, जिस तरह से कि नेशनल हाइवे हो रहता है, रोड रहती है, रोड पर ट्रैफिक चलता है, तो हम लोग कई सारी प्रिकॉशन हम लोग को लेने रहते हैं, ट्रैफिक रूल को फॉलू करना रहता है, जैसे कि सीट लगाएं, हिलमेट लगाएं, कई बार नहीं लगाते हैं, मिस कर जाते हैं यह लोग, और अपनी उसी के हम लोग को खामियाजा भुगतना पड़ता है, इसी तरह से इनफॉर्मेशन सुपर हाइवे का लाता है, जिस पर कि इंटरनेट ट्रैफिक चलता रहता है पूरे वर् देखा जाएगा, यह देखा जाएगा वाली प्रवित्ति को भी आपको त्यागना होगा, मतलब कुल मिला के अपना पासवर्ट किसी से शेयर न करें, अपना आधार का नंबर भी बिल्कुल ना शेयर करें, और OTP जो आता है वो भी किसी के साथ शेयर न करें, संजर जी का बहुत-बहुत धन्यवाद, धर्शकों, आज आपने राश्ट्रिय साइबर सुरक्षा जागरुकता पर आज जो भी हमारी चर्चा सुनी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी और आप इससे जरूर जागरुक हुए होगे, अगले कारेकरम के लिए कीजे थोड़ी सी प्रतिक्षा, थोड़ा सांतजार और स्विकार कीजिए हमारा नमस्कार